नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप। विधानसभा 2024 को लेकर सभी पार्टियों में ऐलनाबाद सीट को जीतने की होड़ लग चुकी है। इंडियन national लोकदल की तरफ से मौजूदा विधायक अभय सिंह चौटाला ने एक बार फिर ऐलनाबाद विधानसभा से चुनावी रण में उतरने का फैसला कर लिया है, जिसके तहत शहर और गांवों में चुनावी रंग चढ़ना शुरू हो गया है। गांवों में चौक चौराहों पर चुनावी चर्चाएं चलती रही हैं। अभय चौटाला ने चुनावी रण में उतरते हुए तैयारियां तेज कर दी हैं, तो वहीं दूसरी तरफ सवाल बना हुआ है कि आखिरकार अभय चौटाला के सामने कांग्रेस पार्टी, भारतीय जनता पार्टी और अन्य पार्टियों के तहत कौन उम्मीदवार हो सकता है। सबसे ज्यादा चर्चा इसी बात की है। कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के सभी संभावित उम्मीदवारों में कौन टिकट का प्रबल दावेदार हो सकता है, इस पर चर्चाओं को लेकर ऐलनाबाद से शुरू होकर प्रदेश की राजनीति में ऐलनाबाद की भूमिका को लेकर भी चर्चाएं चल रही हैं। कांग्रेस और भाजपा पार्टियों के संभावित चेहरों पर इस रण में उतरकर अपनी ताल कौन ठोकता हुआ नजर आएगा, इस पर भी मंथन जारी है। विधानसभा चुनाव 2024 में कांग्रेस प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करने को लेकर काफी असमंजस में है। इस बीच लोगों में चर्चाओं का माहौल है। कांग्रेस में लगभग 14 नेताओं ने अपनी उम्मीदवारी पेश की है, जिसमें से ज्यादा तीन नाम ही सामने आए हैं। अब लोगों में चर्चा इस बात की है कि कांग्रेस पार्टी इन नेताओं में से किस पर विश्वास जताएगी, कौन सा उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरेगा। भाजपा का ऐलनाबाद सीट पर कौन होगा उम्मीदवार। भाजपा के सड़सठ सीटों की लिस्ट आने के बाद से प्रदेश में बगावत तेज हो गई है। भाजपा इनेलो के प्रत्याशी अभय सिंह चौटाला के सामने पार्टी से मजबूत प्रत्याशी उतारने की कोशिश में है। भाजपा से उम्मीद जता रहे तीन चार चेहरे सबसे अधिक चर्चा में हैं। साल 2019 में हुए हरियाणा विधानसभा चुनाव की बात करें तो 2019 में विधानसभा में ऐलनाबाद सीट पर इंडियन national लोकदल के अभय सिंह चौटाला ने जीत दर्ज की थी। उन्होंने सत्तावन हजार पचपन वोट के आधार पर तमाम पार्टियों को हराया था। चौटाला ने भाजपा के पवन बेनीवाल को हराया। और वहीं आपको ये बता दें कि 2021 के उपचुनाव के परिणाम भी कहीं ना कहीं इंडियन national लोकदल के पक्ष में नजर आए। अब चर्चाएं तेज हैं कि आखिरकार यहां पर चुनाव कौन लड़ता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा ये भी चर्चाएं हैं कि कांग्रेस पार्टी के तहत चेहरे कौन से यहां पर उतर सकते हैं। अभी तक ऐलनाबाद विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी के तहत कोई भी चेहरा तय नहीं हुआ है।